दोस्तो ये है धनबाद जो की जार्खन राजे का दूसरा और हमारे भारत का 42 वा सबसे घनी आबादी वाला सहर है आज के समय में धनबाद एक विकास सील नगर के रूप में जाना जाता है तथा धनबाद जिला जार्खन राजे के पूर्वी हिस्से में इस्थित होने के कारण यह अपनी सीमाएं पश्चिम बंगाल के पुरूलिया तथा पश्चिम बर्दमान डिश्टिक से साजा करता है यह खदाने परियटन की दिरिष्टी से भी काफी महतोपून है क्यूंकि यहां पर काफी बड़ी संख्या में परियटक इन खदानों को देखने आते हैं इसके अलावा धनबाद को भारत की कोईला राजधानी के तौर पर भी जाना जाता है जो वर्तमान समय में कुल दस प अबासियों की है तथा इस जिले की कुल आबादी में प्रती हजार पूर्सो पर सिर्फ 909 महिलाए हैं वहीं अगर धार्मिक दिरिष्टी कौन से देखा जाये तो धनबाद जिले में 81.22% हिंदू, 17.10% मुस्लिम, 0.65% क्रिस्चन और 0.47% सिख समुदाय के लोग रहते हैं वहीं एक सर्वे के मुताविक धनबाद भारत के उन सहरों में गिना जाता है जहां पर 4G की इंटरनेट स्पीट सबसे अधिक है तथा वर्तमान समय में धनबाद IT यानि के इनफोर्मेशन टेकनलोजी की फिल्ड में भी काफी तेजी से आगे बढ़ रहा हैं बट अब सोस क की बात ये है कि आज भी सहर में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनकी सोच गैंक्स ओफ वासेपूर मूवी जैसी है धनबाद जिले का ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बात की जाए इस जिले के ट्रांसपोर्ट बिवस्था की तो ये जिला मुखे रूप से ट्रां जुड़ा हुआ है यानि की रेल, रोड और हवाई मार्ग जिसमें कि यदि हम रेल मार्ग की बात करें तो धनबाद रेल डिविजन मुंबई डिविजन के बाद रेवन्यू जनरेशन में भारत का दूसरा सबसे बड़ा रेल डिविजन है वहीं धनबाद सहर रेलवे राजमार्ग 18 से जुड़ा हुआ है जो यहां से गुजरने वाली कुछ परमुख राजमार्ग है वहीं इंटर सिटी रोड यात्रा के लिए यहां पर नीजी और राज्ये बसे भी उपलब्द हैं तथा हवाई मार्ग के बात करें तो वर्तमान समय में यहां पर एक छोटा सा प्राइवेट एर श्ट्रिप है जिसका उपयोग नीजी छोटे विमानों और हेलिकॉप्टर्स के लिए किया जाता है और आईए अब आखिर में जान लेते हैं धनबाज जिले में घोमने फिरने योगे कुछ अस्थानों के बारे में तो यहां पर आप मैथन डैम, सक्त चांची मंदिर, पंचेत डैम, दोजोन गलेरिया मॉल, भटिंडा फॉल, तो चांची लेक और बिरसा मुंडा पार्क जैसी जगों पर जा सकते हैं